तो आज के वीडियो में हम MS Access को कैसे यूज किया जाता है कैसे उपन किया जाता है कैसे इसमें अपडेटा बिस खोल सकते हैं और कुछ बेसिक सीखेंगे इसके बारे में और कुछ बेसिक कोश्चिन्स देखेंगे तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं तो पहले हम एक्स बस एक्से सर्च किया हमने उपन यह हमारा एक्सेस खोल गया अब इसमें हमको अगर ایک बलांक वर्कबिक ने करना है यह क्लिक किये यह इड़ेटाबेस क्रिएट तो यह एक बलांक बलांक देटाबेस होगया इसमें आपको पूरा अपने से फरिंटर करके इसको फिल करना होगा जो भी डेटा आपको डालना है तो ये हो गया ब्लैंक डेटाबेस इसमें आपको अपने से जो भी डेटा फिल करना है आप कर सकते हैं अपने नीड के हिसाब से अब ये तो हो गया new database add करके कैसे use करते है उसका अब अगर हमारे पास पहले से database है अब हमको उस पे काम करना है तो उसके लिए अपना saved data database कैसे open करें तो उसके लिए अब certain content in database has been disabled तो इसे सबसे पहले हमें enable करना होगा तो option पे क्लिक करें यहां enable this content करें और ok कर दें तो मेरा database खुल गया यहां पे आप दो बर क्लिक करें तो देखिए यह एक database है और एक यह database है ठीक है अब हमको हमें इस database पे काम करना है तो चलिए कुछ easy simple से questions solve करते है ठीक है जैसे कि यह पहला question है display the bill details of the items sold by HO हमारा database में आपने notice किया होगा नहीं किया तो देख ली रहे sales person देखिए यह HO है ठीक है तो यहां question है कि display the bill details of the item sold by HO तो हमें क्या करना है HO के द्वारा जो भी product sold हुए है उसके सिर्फ उसी के details हमें show करना है तो चलिए हम query लिख के मैं आपको दिखाता हूं तो इसके लिए आपको create पे करना होगा और यहां पर यह query design जो है इस पर click करें और इसको close करते हैं अब यह SQL view पर click करें यह SQL view पर click करें यहां पर query क्यासे लिखते हैं तो सबसे पहले हमें select लिखना होता है उसके बाद यहां पर कुछ specific नहीं दिया है कि हमें product name, price, sell person इस type पर कुछ specific नहीं दिया है कि हमें select करना है तो हम वह नहीं करके इसने बस बोला है कि जितने भी details हैं वह show करना है जो सिर्फ ho के द्वारा sold है तो हम यहां पर लिखेंगे star तो यह star हम डालते है सारे data को select करने के लिए अब हमें किस file से select करना है तो हमारा data यह product sold पर है तो हमें यहां पर select star उसके लिखना है अब हम लिखेंगे कहां से में select करना है data उसके अब product sold में हमारा data यहां लिखेंगे product sold अब इसके बाद हमें condition बताना हमारा condition क्या था कि जो भी sell हुआ है हो के द्वारा तो हमारा salesperson name हो है तो यहां पर बस कुछ नहीं करना बस लिखना है where salesperson equal to और इसे bracket में डाल दे हो ब्रैकेट बंद करें और यह run पर click करें यह देखिए सिर्फ HO के द्वारा जितने भी sales है सब यहां आ गया तो यह बहुत simple सा है चलिए एक और question देखते हैं यह भी simple सा ही है display the product name देखिए यहां पर specific दे रहा है हमें product name price और salesperson ही select करना है तो हम यहां पर star नहीं देखिए of those products whose color is not black other than pencil तो इसमें हमें उन products का details देना है जिनका color black नहीं है और pencils नहीं है तो आईए start करते हैं तो इसे close कर दे या आप चाहें तो इसे save भी कर सकते हैं इसे save यहां पर save करके कर सकते हैं आप चाहें तो इसे कुछ भी नाम दे सकते हैं मानली जह मैंने question 1 लिख दिया कर दें यहां save होगया आप जब भी चाहें जैसे इसे मानली जब हमने close किया तो आप जब भी चाहें इस पर check कर सकते हैं जो भी आपने query लगाया था यहां पर click कर यह देखें आपका result है और आपको देखना है आपने query लिखा क्या था तो यहां पर right click करें और SQL view पर जाए य तो चली अब हम next query लिखते हैं तो फिर create पर जाना है query design इसे close करें SQL view ठेक है अब यहां पर हमारे question में है कि हमें product name price salesperson show करने सिर्फ उन products के जिनके color black नहीं है और pencils नहीं है और वो pencils भी नहीं है ठीक है तो चलिए लिखते हैं पहले तो हमने select लिख दिया अब यहां पर हमें पहले ही इसने बोल दिया है तो product यहां पर start नहीं देंगा याद रखेंगा product name फिर comma price, salesperson, color अब फिर हमें बताना है कि हमें data किस file से उठाना है तो इसके लिए हम लिखेंगे फिर from product sold अब हमें condition लगाना है तो इसके लिए तो पहले हमें where लिखना होगा इसके दा हमारा condition पहला क्या है कि color black नहीं होना चाहिए तो इसके लिए color और not equality के लिए यहां पर यह sign हमने फिर product name फिर not equal to clear हमने यूज किया फिर inverted comma और यहां pencils inverted comma बंद अब बस इसे run कर दे तो यह देखिए product name में कहीं आपको pencils नहीं दिख रहा होंगे और color में कहीं black नहीं है तो यह हो गया एक और question question solve इसे भी मान लिए हमने save कर लिया question 2 आए एक और simple question solve करते हैं अब इसमें है display the build details of salesperson gil मतलब हमारा एक salesperson है gil उसके build details दिखाने हैं सिर्फ उन details के बारे में दिखाने हैं जिसमें उसने 30 से ज्यादा items sold किया है and Jones के बारे में भी दिखाने हैं जिसमें उसने 20 items हम से कम sold किया है तो आईए लिखते हैं फिर से query हम फिर से हमें create query design close करें square click करें अब इसमें हमें क्या कर दिखाने बोला है इसमें इसने स्पेसिफाई नहीं किया कि मैं product name price salesperson क्या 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 लेना है तो हम इसके लिए direct star लेंगे इसका मतलब है कि वह सारे चीज़ों को शूप करेंगा अब हम यहीं पर लिखेंगे from कहां से select करना तो product sold ठेक है अब यहां पे हमें condition बताना है condition के लिए where अब यहां पे दो salesperson के बात हो रहा है इसलिए हम एक salesperson के जो condition को उसको एक bracket में डालेंगा और अगले को अगले bracket में तो पहला bracket हम start करते है और salesperson एक्वल टू इंवर्टेड कॉमा गिल and units क्योंकि 30 units से कम होने चाहिए ज्यादा होने चाहिए तो यहां पे greater than 30 अब हम bracket बंद करते हैं अब हमें दूसरे salesperson जोन का condition लिखना है तो फिर हम यहां अब उसे हम और से लिखेंगे और फिर से bracket on open किये यहां पे salesperson इक्वल टू जोन्स फिर इंवर्टेड कॉमा बंद and units less than 20 हमें दिखाना है ब्रैकेट बंद तो बस यह आपका query होगे इसे run कर दें यह देखें salesperson जोन्स और गिल्स ही है और यूनिट्स देखें जोन्स का 20 से कम रखना था तो जोन्स का देख लें 3, 13, 8, 17, 3, 9 कहीं आपको 20 से जादा नहीं दिख रहे हैं और गिल्स का हमें 30 से अबब रखना था तो यह 33, 37, 31, 42, 49, 38 कहीं आपको 30 से कम नहीं दिख रहे हैं तो यह हो गए है चली से भी save कर देते हैं तो यह तो हो गए कुछ simple से तरीके यूज करना ही के है कुछ simple से questions हमने solve किया तो आज के लिए हम इतने ही करते हैं नेक्स्ट वीडियो में हम यह देखेंगे कि जैसे मेरे पास यहां दो file है एक product sold और एक salesperson तो अगर हमारा question आता है जिसमें इसमें तो यह bill number, salesperson, product name, color, unit, bill date, price, total अब salesperson में क्या है location, email id अगर हमें आता है कोई question की हमें कुछ data इसमें से उठाने है और कुछ data इसमें से लाइक हमे product name, salesperson, color यहां से उठाने है और location और email id भी दिखाने है तो अब इन दोनों को connect करके हम कैसे एक query में लिखके result ले वो हम next video में देखेंगे तो आज के लिए इतना ही thank you for watching में वीडियो, मेरे वीडियो को like और share जरूर करे और मेरे चैनल को subscribe करना ना भूले, thank you